बच्चों, आज मैंने अपने लिए एक नया बैग खरीदा और उस बैग में मुझे ये छोटे-छोटे पाउच देखने को मिले। आप भी अपने लिए जब कोई नया बैग या नए जूते या फिर कोई इलेक्ट्रॉनिक सामान खरीदते होंगे तो आपने भी उन डिब्बों में ये छोटे-छोटे पाउच पड़े देखे होंगे। क्या आप जानते हैं कि ये पाउच क्या होते हैं, इनके अंदर कौन सी चीज़ होती है और इन्हें उन डिब्बों में क्यों डाला जाता है? मैं बताती हूँ। इसके अंदर होता है सिलिका जेल। यहाँ पर लिखा हुआ दिख रहा है आपको ये सिलिका जेल। अब हम इसे देखिए, ये किस तरह दिखाई देता है। इसमें ये दाने दिखाई दे रहे हैं। इसी तरह से जो बड़े इलेक्ट्रॉनिक सामान होते हैं उनमें बड़े पाउच होते हैं और इस तरह से इसका काम है वातावरण की नमी को अवशोषित कर लेना और इस तरह हमारी चीज़ें सुरक्षित रह पाती हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि जो इलेक्ट्रॉनिक सामान होते हैं उनमें नमी नहीं होनी चाहिए, वरना उनमें जंग लग जाती है। साथ ही जो हमारी चमड़े की वस्तुएं होती हैं, है ना, उसमें यदि नमी आए तो वहाँ पर उनमें फंगस लग जाती है और वो जल्दी ख़राब हो जाती हैं। तो ये सिलिका जेल उनके जो नमी है उसको अपनी सरफेस पर, अपनी सतह पर अधिशोषित कर लेता है और वातावरण को शुष्क बनाए रखता है। और इसका गुण होता है कि ये वातावरण की नमी को अधिशो अपनी सतह पर अधिशोषित कर लेता है। ठीक, जी हाँ, आपने सही सुना, अधिशोषित कर लेता है। यानी कि जो वातावरण की नमी है वो इस सिलिका जेल के अंदर तक नहीं जाती, केवल इसकी सतह पर उपस्थित रहती है। यानी कि जो सिलिका जेल के द्वारा नमी का अवशोषण होता है वह केवल सतह पर होने वाली प्रक्रिया है। इसी तरह से हमारे दैनिक जीवन में कई प्रक्रियाएं हैं, जैसे कि साबुन के द्वारा साबुन की प्रक्षालन विधि, या फिर लोहे में जंग लगने की क्रिया हो, या फिर जल का मृदुकरण हो, या फिर जल का शुद्धिकरण की क्रिया हो, ये सभी सतह पर होने वाली ही प्रक्रियाएं हैं। अब आप समझ ही गए होंगे कि मैं किस टॉपिक की बात कर रही हूँ। जी हाँ, एकक पाँच पृष्ठ रसायन।
पृष्ठ रसायन सतह या अंतरापृष्ठ पर होने वाली प्रक्रियाओं से संबंधित है। तो आइए सबसे पहले हम जानते हैं कि अंतरापृष्ठ क्या होता है। जैसे कि आप जानते हैं, पदार्थ की जो मूलभूत प्रावस्थाएं हैं, ठोस, द्रव और गैस, इनमें से किन्हीं भी दो स्थूल प्रावस्थाओं को एक दूसरे से पृथक करने वाली जो सतह या सरफेस होती है उसे हम अंतरापृष्ठ कहते हैं। जैसे कोई भी दो स्थूल प्रावस्था हम ले सकते हैं, ठोस द्रव हो या फिर कोई दो द्रव हो या फिर एक गैस और एक द्रव हो या फिर एक गैस और ठोस हो। ये सभी अलग-अलग दो प्रावस्थाएं हैं जिन्हें एक दूसरे से पृथक करने वाली जो सतह होती है वह अंतरापृष्ठ कहलाती है। हाँ, दो गैसों के बीच किसी भी प्रकार का अंतरापृष्ठ नहीं होता है क्योंकि गैसें आपस में पूर्ण रूप से मिश्रित हो जाती हैं। ये जो स्थूल प्रावस्थाएं हैं वो यौगिक के रूप में भी, शुद्ध यौगिक भी हो सकती हैं या फिर कोई विलयन भी हो सकती हैं। यहाँ पर हम जब इन स्थूल प्रावस्थाओं को से अंतरापृष्ठ को अलग दिखाते हैं तो उसके लिए हम छोटे हाइफन या फिर स्लैश का इस्तेमाल करते हैं। एक महत्वपूर्ण बात ये कि अंतरापृष्ठ की मोटाई तो कुछ अणुओं तक ही सीमित होती है, लेकिन इनके पृष्ठ का जो क्षेत्रफल होता है वह स्थूल प्रावस्था के कणों की साइज पर निर्भर करता है। इसके साथ महत्वपूर्ण ये भी है कि अंतरापृष्ठ पर किन्हीं प्रक्रियाओं को संपन्न करना जितना महत्वपूर्ण होता है उतना ही महत्वपूर्ण होता है अंतरापृष्ठ तैयार करना। वर्तमान में हम दस की घात ऋण आठ से दस की घात ऋण नौ पास्कल कोटि के उच्च निर्वात में धातुओं के द्वारा इसे प्राप्त कर लेते हैं। इसके साथ ही इन्हें भंडारित भी इन्हीं निर्वात प्रक्रिया या निर्वात कक्ष में किया जाता है, क्योंकि यदि ये बाहर रखा जाए इन्हें तो वा-, वायु में उपस्थित नाइट्रोजन या जो ऑक्सीजन गैस है वो इनके सरफेस पर आच्छादित हो जाती हैं। इस प्रकार हम देखेंगे कि दैनिक जीवन से जुड़ी हुई बहुत सी प्रक्रियाओं के साथ-साथ औद्योगिक महत्व की भी बहुत सी प्रक्रियाएं जैसे कि विलीनीकरण, क्रिस्टलीकरण, इसके अलावा उत-, विषमांगी उत्प्रेरण तथा इलेक्ट्रोड प्रक्रम, ये सभी भी यहाँ पर सतह पर होने वाली प्रक्रियाएं हैं। तो इस तरह हम देखते हैं कि पृष्ठ रसायन का जो विषय है वह औद्योगिक महत्व का ही है, साथ ही साथ वैश्लेषिक महत्व का होने के साथ-साथ हमारे दैनिक जीवन में होने वाली परिघटनाओं के विषय में भी काफ़ी महत्वपूर्ण है।
इस अध्याय के अंतर्गत हम अंतरापृष्ठ से संबंधित विभिन्न विशिष्टताओं जैसे कि अधिशोषण, उत्प्रेरण, एंजाइमी उत्प्रेरण तथा कोलाइडों के विषय में विस्तार पूर्वक जानेंगे। तो आइए सबसे पहले हम जानते हैं अधिशोषण। ऐसे कई उदाहरण ज्ञात हैं जो ये दर्शाते हैं कि किसी ठोस के पृष्ठ की प्रकृति संपर्क में आने वाले प्रावस्था के अणुओं को आकर्षित करके अपनी सतह पर धारित करने या होल्ड करके रखने की होती है। ये अणु ठोस के अंदर प्रवेश नहीं करते हैं, ये केवल उसके पृष्ठ पर ही संचित होते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि किसी अणुक स्पीसीज का किसी ठोस या द्रव के स्थूल की तुलना में उसकी सतह पर या पृष्ठ पर अधिशोषित होना अधिशोषण कहलाता है। और इस प्रकार इस अणुक स्पीसीज का, जिस अणुक स्पीसीज का किसी ठोस की सतह पर अधिशोषण होता है उसे हम अधिशोष्य या एड्सॉर्बेट कहते हैं। उसी तरह से जिस ठोस सतह पर अधिशोषण की प्रक्रिया होती है उसे हम एड्सॉर्बेंट कहते हैं। ठीक उसी तरह जिस तरह विलयन के आ, में हम विलेय या विलायक की से इसकी तुलना कर सकते हैं। बहुत से ऐसे पदार्थ हैं जैसे कि चारकोल, सिलिका जल, एलुमिना जल, जो कि सूक्ष्म अवस्था में या सूक्ष्म बारीक चूर्ण के रूप में एक अच्छे अधिशोषक की भांति कार्य करते हैं, क्योंकि बारीक चूर्ण प्रावस्था में इनके पृष्ठ के क्षेत्रफल में वृद्धि हो जाती है। इसी तरह से बहुत सी धातुएं जैसे कि निकिल, प्लैटिनम, प्लेटिनम आदि भी सूक्ष्म अवस्था में या तथा कोलाइड्स ये अच्छे अधिशोषक की भांति कार्य करते हैं। उदाहरण के लिए हम देखते हैं कि यदि एक बंद फ्लास्क में हम चारकोल ले लें और उसमें कुछ गैसें जैसे कि ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, क्लोरीन, अमोनिया आदि को एकत्रित कर लें तो कुछ समय बाद हम देखेंगे कि उसके अंदर जो गैस का दाब होता है वह कम हो जाता है। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि चारकोल ने इन गैसों को अपनी सतह पर अधिशोषित कर लिया है।
यहाँ पर ध्यान देंगे कि जो चारकोल होता है, है ये अच्छा अधिशोषक होता है। चारकोल किस तरह हम तैयार करते हैं? हम जब लकड़ी को उच्च ताप पर वायु की अनुपस्थिति में गर्म किया जाता है तो लकड़ी के अंदर उपस्थित जो वाष्पशील पदार्थ होते हैं या नमी होती है वो बाहर निकल जाती है और इस तरह से जो हमें कोयला प्राप्त होता है उसे हम चारकोल कहते हैं। ये चारकोल एक बहुत अच्छा अधिशोषक होता है। साथ ही साथ यदि हम इस तैयार चारकोल को भाप की के साथ उच्च ताप पर रक्त तप्त होते तक गर्म कर दें तो इसकी अधिशोषण की क्षमता और भी बढ़ जाती है और इस प्रकार तैयार चारकोल को हम एक्टिवेटेड चारकोल या एक्टिव सक्रिय चारकोल कहते हैं। और प्रायः अधिशोषण प्रक्रम में या शुद्धिकरण की प्रक्रिया में एक्टिवेटेड चारकोल का उपयोग किया जाता है। दूसरा उदाहरण हम ले सकते हैं मेथिलीन ब्लू का। मेथिलीन ब्लू जो कि एक डाई होता है, जब हम इसका जलीय विलयन बना लेते हैं और इस पर एक्टिवेटेड चारकोल डालकर इसे अच्छी तरह से हिला लेते हैं और तो कुछ समय बाद हम देखते हैं कि जो चारकोल है पिगमेंट यानी कि वर्णक के अणुओं को अपनी सतह पर अधिशोषित कर लेता है और इस तरह से जब हम इसे फिल्टर करते हैं तो जो फिल्टरेट या जो छनित्र हमें प्राप्त होता है वो रंगहीन होता है, क्योंकि मेथिलीन ब्लू ये जो कि नीले रंग का विलयन बनाता है उसके जो कण हैं उनको चारकोल के द्वारा अधिशोषित कर लिया जाता है। इसी प्रकार से हमने जो सिलिका जल की बात की है ना, सिलिका जल भी वही काम करता है, ये वातावरण की नमी को अपनी सतह पर अधिशोषित कर लेता है। इसी तरह एक और उदाहरण हम शक्कर का ले सकते हैं। जब शक्कर तैयार होती है तो वो उतनी सफ़ेद नहीं दिखती जितने जैसे कि आप दुकान से उसे खरीद कर लाते हैं। जब शक्कर के विलयन को चारकोल की परतों पर गुजारा जाता है तो जो विलयन है वह रंगहीन हो जाता है, क्योंकि जो रंगीन पदार्थ हैं वो चारकोल की सतह पर अधिशोषित हो जाते हैं और इस तरह जो प्राप्त रंगहीन विलयन होता है उसका फिर से क्रिस्टलीकरण करके शुद्ध और सफ़ेद शक्कर प्राप्त कर ली जाती है। इसके अलावा सिलिका जेल का उदाहरण तो मैंने आपको पहले ही बताया है कि सिलिका जेल वातावरण की नमी को अपनी सतह पर अधिशोषित कर लेता है, जिसकी वजह से जो आ, हमारी चीज़ें होती हैं जैसे कि चमड़े की वस्तुएं होती हैं या इलेक्ट्रॉनिक सामान होते हैं वो ख़राब होने से बच जाते हैं।
इसी तरह से एक और प्रक्रिया है विशोषण, यानी कि अधिशोषण का उल्टा होता है विशोषण, यानी किसी अधिशोषक के सतह में से अधिशोषित पदार्थ को हटाना विशोषण कहलाता है। अधिशोषण को और अधिक अच्छी तरह से समझने के लिए आइए अब हम अवशोषण से इसकी तुलना कर लेते हैं। यदि हम अधिशोषण की बात करें तो अधिशोषण एक सतही प्रक्रिया है, यानी कि ये एक सरफेस फिनोमिना है, जबकि अवशोषण एक स्थूल प्रक्रिया है, यानी कि या हम कहें कि ये एक बल्क फिनोमिना है। यदि हम अधिशोषण की को कहें तो अधिशोषण में जो अधिशोषित होने वाला पदार्थ है वह केवल उसकी सतह पर संचित होता है, उसके बल्क के अंदर नहीं जाता है। जबकि अवशोषण में जो एब्जॉर्प्शन की क्रिया होती है, यानी कि जो अधिशोष्य पदार्थ होता है वह बल्क में समान रूप से वितरित हो जाता है। इसे एक चौक के उदाहरण के द्वारा समझ सकते हैं। यदि हम चौक को स्याही के अंदर डुबा दें तो कुछ समय के बाद जो रंगीन स्याही का रंग होता है वह चाक की परत के ऊपर जम जाता है, यानी कि चाक के ऊपर जो रंगीन पदार्थ हैं वो अधिशोषित हो जाते हैं, जिससे चाक रंगीन दिखाई देता है। लेकिन जब हम इसे तोड़कर अंदर की तरफ से देखते हैं तो अंदर रंग दिखाई नहीं देता। ये यही दर्शाता है कि जो चाक के रंगीन पदार्थ है वह चाक के सतह पर केवल अधिशोषित हो रहा है। दूसरी ओर यदि हम उसके अंदर देखते हैं तो जो विलायक के कण हैं, यानी कि रंगीन पदार्थ जिसमें घुला हुआ है, वो विलायक के जो कण हैं वह चाक के अंदर तक पहुंच जाते हैं, यानी कि विलायक के कणों का चाक के अंदर अवशोषण होता है। इसी तरह का उदाहरण हम जलवाष्प का ले सकते हैं। हम जानते हैं कि जलवाष्प सिलिका जेल के सतह पर अधिशोषित होती है, जबकि हम कैल्शियम क्लोराइड को लें तो यही जलवाष्प कैल्शियम क्लोराइड में अंदर तक यानी कि इसके स्थूल तक प्रवेश कर जाती है, यानी कि जो कैल्शियम क्लोराइड है वह सिलिक जल को अंदर तक अवशोषित कर लेती है। इसी तरह से हम यदि अन्य अंतर देखें तो देखें कि अवशोषण की दर, अवशोषण की दर प्रक्रिया के शुरुआत से लेकर अंत तक समान होती है, लेकिन अधिशोषण में जो अधिशोषण की दर होती है वह शुरू में तो तीव्र गति से होती है, लेकिन जैसे-जैसे सरफेस जो ठोस पदार्थ है, स्थूल है, उसकी सरफेस कवर होती जाती है, वैसे-वैसे अधिशोषण की दर कम होती जाती है। इसी तरह से हम एक और उदाहरण ले सकते हैं।
यदि जो अवशोषण की प्रक्रिया होती है वो ना तो एक्सोथर्मिक होती है ना ही एंडोथर्मिक होती है, लेकिन जो अधिशोषण है वह सदैव एक्सोथर्मिक यानी कि ऊष्माक्षेपी प्रकार का प्रक्रम होता है। इन सब के अलावा एक और प्रक्रिया या प्रक्रम उपयोग में लाया जाता है, वह होता है शोषण। वह परिघटना जिसमें कि अधिशोषण तथा अवशोषण दोनों साथ-साथ होते हैं, उसे हम शोषण या शोषण कहते हैं। यहाँ पर हम देखें कि जो कॉटन पदार्थ होते हैं, जब उनकी डाई कर, की जाती है, उनको अलग-अलग रंगों में डाई करते हैं, तो जो डाई रंजक होता है, कॉटन जो कपड़े होते हैं, उन पर अंदर भी प्रवेश करता है और उनके सतह पर भी रुक जाता है। तो यहाँ पर जो प्रक्रिया हो रही है वह शोषण की प्रक्रिया होती है। अभी हमने अधिशोषण के बारे में बहुत सी बातें जानी। आइए अब जानते हैं कि आखिर ये अधिशोषण की प्रक्रिया होती क्यों है, इसके पीछे कारण क्या है, या हम कहें कि इसकी क्रियाविधि क्या होती है। तो अधिशोषण जो है वह मुख्य रूप से दो कारणों की वजह से होता है। पहला तो है असंतुलित आकर्षण बल और दूसरा कारण होता है अधिशोषण ऊष्मा। यदि हम किसी अधिशोषक पदार्थ के बल्क में उपस्थित कणों पर विचार करें तो आप पाएंगे कि जो बल्क में कण उपस्थित होते हैं वह अपने आसपास के कणों से समान रूप से आकर्षित होते हैं, यानी कि वे एक उनके द्वारा एक संतुलित बल का अनुभव ये करते हैं और इस वजह से वो स्थायी होते हैं। लेकिन यदि हम इनके सतह पर उपस्थित कणों पर विचार करें तो आप देखेंगे कि जो सतह पर उपस्थित कण हैं वह अपने समान कणों से चारों तरफ से घिरा हुआ नहीं है और इस वजह से इन पर असंतुलित बल कार्य करते हैं। इस असंतुलित बल के कारण ही किसी ठोस की सतह के जो कण होते हैं ये बाहर के अपने आसपास उपस्थित जो प्रावस्था होती है उसमें उपस्थित कणों को अपनी ओर आकर्षित करके सतह पर संचित करके या होल्ड करके रखते हैं। यहाँ पर हम देखें कि जो अधिशोषण की मात्रा होती है, जो अधिशोषित पदार्थ के प्रति ग्राम द्रव्यमान के क्षेत्रफल पर निर्भर करती है। जितना ज़्यादा क्षेत्रफल होता है अधिशोषण की मात्रा भी उतनी ही अधिक होती है।
साथ ही दूसरा जो कारण है वह है अधिशोषण ऊष्मा। जैसे कि हमने देखा कि जो सरफेस पर उपस्थित कण होते हैं वह असंतुलित बलों का अनुभव करते हैं और इस वजह से ये अस्थायी होते हैं, जिससे इनकी ऊर्जा अधिक होती है। जैसे जैसे अधिशोषण की प्रक्रिया होती जाती है, इनकी ऊर्जा में कमी आती जाती है और ऊर्जा में होने वाली यह कमी ऊष्मा के रूप में बाहर निकलती है। यानी कि अधिशोषण हमेशा ऊष्माक्षेपी प्रक्रम होता है। यानी कि दूसरे शब्दों में हम कहें कि अधिशोषण की एंथैल्पी ऋणात्मक होती है। इसके साथ आप ये भी देखेंगे कि जो ठोस की सतह के आसपास जो गैस के अणु होते हैं वो इधर-उधर संचरित होते रहते हैं, इसलिए अव्यवस्था ज़्यादा होती है। लेकिन जैसे ही अधिशोषण होता है, यानी कि ये स्थूल की सतह पर आकर एकत्रित होते जाते हैं, इनकी ये व्यवस्थित होते जाते हैं, तो व्यवस्था में बढ़ोतरी आ जाती है, यानी कि एंट्रोपी में कमी आती है। यानी कि हम कह सकते हैं कि अधिशोषण में एंथैल्पी भी ऋणात्मक होती है और एंट्रोपी भी ऋणात्मक होती है। अब यहाँ पर हम देखें कि हम जानते हैं ऊष्मागतिकी प्रक्रम के अनुसार या ऊष्मागतिकी के नियम के अनुसार हम ये जानते हैं कि जो स्वतः प्रवर्तित प्रक्रम होते हैं उनके लिए सामान्य जो ताप एवं दाब पर डेल्टा जी का मान ऋणात्मक होना चाहिए। और डेल्टा जी का मान यदि हम देखें तो delta G is equal to delta H minus T delta S. इस समीकरण के अनुसार डेल्टा जी का मान तभी ऋणात्मक हो सकता है जबकि यहाँ पर डेल्टा एच का मान पर्याप्त ऋणात्मक हो। और इस स्थिति को के कारण चूंकि यहाँ पर उस जो अधिशोषण है वो एक्सोथर्मिक होता है, इसलिए डेल्टा जी का मान ऋणात्मक हो जाता है। और इस तरह से डेल्टा जी के मान ऋणात्मक होने के कारण जो दोनों गुणक डेल्टा एच एवं टी डेल्टा एस दोनों गुणकों के संयोजन के द्वारा डेल्टा जी का मान ऋणात्मक हो जाता है और यही वजह है कि अधिशोषण की प्रक्रिया संपन्न होती है। यहाँ पर एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि शुरू-शुरू में जब अधिशोषण प्रक्रिया प्रारंभ होती है उस समय डेल्टा जी का मान अधिक ऋणात्मक होता है, लेकिन जैसे-जैसे अधिशोषक की सतह पर अधिशोषण होता चला जाता है, यानी कि उसकी सरफेस अधिशोष्य पदार्थों के द्वारा कवर होती जाती है वैसे वैसे अधिशोषण की प्रक्रिया धीमी होती जाती है और इसलिए उत्सर्जित होने वाली ऊर्जा भी कम हो जाती है, यानी कि जो डेल्टा एच का मान होता है वह कम ऋणात्मक होता जाता है। और एक समय ऐसा आता है जब डेल्टा एच का मान टी डेल्टा एस के मान के बराबर हो जाता है और इस स्थिति में डेल्टा जी का मान शून्य हो जाता है और इस स्थिति को हम कहते हैं साम्यावस्था। यानी कि साम्यावस्था में जो एब्जॉर्प्शन की दर, अधिशोषण की दर, डिसॉर्प्शन यानी कि विशोषण की दर के बराबर हो जाती है। यहाँ पर हम देखें तो इस तरह से पूरी प्रक्रिया समझने के बाद हम क्या कह सकते हैं कि जो अधिशोषण प्रक्रिया है वह अधिशोषक पदार्थ के सतह ऊपर उपस्थित कणों के असंतुलित, अस्थायी तथा अधिक ऊर्जा वाली स्थिति से संतुलित, स्थायी तथा कम ऊर्जा वाली स्थिति पर परिवर्तित होने के कारण हो पाता है।